Hello and welcome everybody. जैसा कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर आप सभी का क्लास ट्वेल्थ जो है वो खत्म हो चुका है। साथ ही साथ बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि अभी इलेवेंथ क्लास के बाद ट्वेल्थ में आए होंगे और कुछ ऐसे भी होंगे जिनको हम अर्ली बर्ड्स कहते हैं, जो कि ये डिसाइड कर रहे होंगे कि टेंथ के बाद ही वो अपनी प्रिपरेशन जो है वो शुरू कर दें एंड वो चाहते हैं कि उनका करियर जो है वो लॉ फील्ड में ज्यादा बेहतर तरीके से बन पाए। तो इन सभी प्रकार के बच्चों के लिए आज मैं ये सेशन लेकर आया हूँ जहाँ पर our aim would be to decide कि आखिर अगर हम CLAT एग्जामिनेशन के लिए जाना चाहते हैं तो उस एग्जामिनेशन के लिए हमको क्या-क्या इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए, कैसे इस एग्जामिनेशन को अप्रोच किया जाता है, इस एग्जामिनेशन में क्या-क्या चीजें हमसे पूछी जाती हैं। So everything will be discussed over here. जी हाँ, तो आज इस पर्टिकुलर सेशन में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने अभी तक यहाँ पर दिए हुए लाइक बटन को क्लिक नहीं किया तो जल्द से जल्द कर दीजिए, और साथ ही साथ अगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक नहीं किया तो कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दो ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुँच सकें और उनकी नीड्स को भी हम यहाँ पर फुलफिल कर सकें। तो जैसा कि अब आप लोगों को पता चल ही चुका है that the agenda of the day would be कि how can we gear up for CLAT 2025 and for those kids जो कि 2026 में देंगे उनके लिए भी Exam Pattern कैसे होने वाला है, 2024 का पेपर कैसा आया था, हमारी अप्रोच कैसे होनी चाहिए, इन सभी चीजों को आज यहाँ पर जानेंगे। चलिए तो करते हैं शुरुआत। सबसे पहले ये जानने से कि what exactly is your life being a law student. अगर आप लॉ स्टूडेंट बनते हो तो आपकी जिंदगी कैसे होने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम सभी ये चाहते हैं कि ट्वेल्थ तक तो हमने स्कूल की लाइफ जी है, बट उसके बियॉन्ड जाकर हमारी लाइफ थोड़ी सी कॉलेज की, जैसा हमने देखा है करण जौहर की मूवीज में, थोड़ी सी वैसी हो। But to be very honest ऐसा कुछ भी इंडिया में नहीं होता है अनटिल एंड अनलेस आप कुछ ज्यादा ही, अ, बड़े कॉलेज में जाते हो। एंड when I से बड़े, I definitely do not mean the colleges जहाँ पर केवल और केवल पढ़ाई अच्छी होती है, बट रादर वो कॉलेजेस भी जहाँ पर बहुत ही हेफ्टी फी ली जाती है और इंडिया के जो सबसे ज्यादा, अ, रईस पिताजी के बच्चे होते हैं वो आते हैं। हम उनकी बात नहीं करेंगे यहाँ पर, हम उस कॉलेज की बात करेंगे जो कि आपको अश्योर करेगा कि आपका करियर जो है वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट हो, आपको इस हिंदुस्तान की best of the best law fraternity के द्वारा पढ़ाया जाए, आपको बेस्ट जो है यहाँ पर एकेडमिक हेल्प दी जाए, वो सभी चीजें आप अवेल कर सकते हो इस एग्जामिनेशन के through. However how will be your life as a law student, ये जानना बहुत जरूरी होता है। जी हाँ, आपने बहुत सारे इंस्टाग्राम पे रील्स देखे होंगे, वकील साहिब वकील साहिबा ऐसा अगर कहा जाता है तो बच्चे बहुत जल्दी अट्रैक्टिव होते हैं, अट्रैक्टेड होते हैं कि हाँ ये वो करियर पाथ हो सकता है जिसमें हमको इतना ज्यादा जो है रिस्पेक्ट मिल रहा है।
बट जैसा कि कहा जाता है, respect is something which is earned, so you will have to do a lot of things starting from sir and ma'am reading a lot of books. जी हाँ, आप केवल और केवल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया नहीं पढ़ रहे होगे, बट रादर उसके साथ साथ आप बहुत सारे अलग अलग लॉज जो हमारे हिंदुस्तान में होते हैं उन सभी लॉज की पढ़ाई कर रहे होगे। उन लॉज के साथ साथ आपको वो इंपॉर्टेंट केस लॉज जो होते हैं वो भी पढ़ने होंगे जो उस लॉ से रिलेटेड है। आपको यहां पर करंट लीगल डेवलपमेंट्स जो हो रहे हैं उनको भी समझना होगा। तो इस तरीके से yes, it will require you to study a lot, but is it all that we have to do? क्या केवल और केवल पढ़ाई ही है जो हमें करनी है? बिल्कुल भी नहीं। Guys and girls, there is something which is known as a moot court. जैसे ही आप अपने कॉलेज में पहुंचेंगे उसके पश्चात आपको जो है मूट कोर्ट भी कराया जाएगा। मूट कोर्ट क्या होता है? आप सभी ने मूवीज में देखा होगा, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिलती जा रही है जज साहब, लेकिन इंसाफ नहीं मिल रहा है, ऐसा जो है एक वकील साहब कहते हैं। बट ऐसा कुछ रियल कोर्ट्स में नहीं होता है। बट एक रियल कोर्ट का जो है यहां पर आपको रेप्लिका बनाया जाता है और उसको एक तरह से मॉक प्रैक्टिस कहते हैं। वहां पर आप लोगों को कुछ फैक्ट्स दिए जाएंगे, उन फैक्ट्स पर आपको अपना मेमोरियल बनाना होगा। दो टीम्स अपना मेमोरियल बनाएंगी, उनको बोला जाएगा अपने केस को प्रस्तुत करिए, तो वहां पर ये दोनों टीम्स मिलकर अपने केस को प्रस्तुत करेंगी और फिर उसके बाद एक हेल्दी कंपटीशन यहां पर होगा। So moot court is basically a practice जहां पर प्रेपोजिशन जो है वो दिया जाता है और ये एक मॉक कोर्ट की तरह आपको प्रैक्टिस करवाता है, ताकि अल्टीमेटली जो आपके अंदर की झिझक है, तो ताकि अल्टीमेटली जो आपके अंदर का, अ, एक्सप्रेशन है उसको बाहर निकाला जा सके, because that is what law is all about, right ji. But इसके अलावा is that all? No, definitely law brings you a lot of things along with that. And the most important thing which I believe apart from the mock, uh, apart from the, uh, moot courts is basically debating. जी हाँ, यहां पर आपको ये समझाया जाएगा, ये सिखाया जाएगा और आपके अंदर वो वैल्यू इनपुट की जाएगी कि भाई हमारा ओपिनियन मैटर करता है, but at the same time any issue can have multiple opinions. And इस चीज को समझना और फिर अपने ओपिनियन को उतने ही बेहतर तरीके से तर्क के साथ, ऐसा नहीं कि तर्कहीन ओपिनियन रखे जा रहे हैं, फैलेसी से भरे हुए ओपिनियन रखे जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। आप तर्क के साथ यहां पर जो है कैसे डिबेट्स की जाती है, पीसफुल डिबेट्स, वो वाली नहीं जो टीवी में चलती हैं, आपने देखा होगा न्यूज चैनल्स में, वो डिबेट नहीं होती सर, वो केवल और केवल सर्कस होता है। तो वैसा कुछ नहीं है यहाँ पर। We talk about real debates, जहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज में आप जो है पार्टिसिपेट करोगे, अपना ओपिनियन रखोगे, and that opinion will be backed by different reports, that opinion will be backed by different evidences, that opinion will be backed by your thorough research. ठीक है जी। इसके अलावा yes, this is something which is again a very good, uh, thing for a law student to know कि यहाँ पर आपको डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जैसी प्रैक्टिसेस भी कराई जाएँगे, जहाँ पर दो पार्टीज जो है वो आएँगी और आपको जो है उनके बीच हो रहे डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवाने में मदद करनी है। जी हाँ, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के भी कंपटीशन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा yes, you have to write a lot of research papers. ऐसा कहा जाता है कि एक अच्छा वकील वो होता है जिसका वक्तव्य अच्छा होता है, जिसका स्पीच अच्छा होता है। But if in case you want to be a good orator, you definitely have to be a good listener. ये हमने बचपन में सुना है। But when you want to be a good orator, or rather you want to be a good lawyer, being a good orator, you definitely have to have good research skills as well. क्योंकि जब तक आप जो कह रहे हो उसमें एविडेंशियल वैल्यू नहीं होगी, जब तक आप जो कह रहे हो उसमें डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स की वैल्यू नहीं होगी, डिफरेंट रिपोर्ट्स को कोट नहीं किया जाएगा, डिफरेंट केस स्टडीज को रिपोर्ट नहीं किया जाएगा, जजमेंट्स को रिपोर्ट नहीं किया जाएगा, तब तक आपके द्वारा दिया गया वक्तव्य, आपके द्वारा दिया गया स्पीच जो है उसकी वैल्यू नहीं होगी। इसीलिए कहा जाता है अपने शब्दों की वैल्यू को बढ़ाने के लिए वजन लाना पड़ेगा। और ये वजन कहाँ से आएगा? सर रिसर्च से। दैट इज वाई जब आप लॉ स्कूल में जाते हो तो आपके अंदर रिसर्च पेपर्स लिखने की एक आदत डलवाई जाती है, जिसके तहत आप किसी एक पर्टिकुलर इशू में रिसर्च करके अपना आर्टिकल लिखते हो। ठीक है, so yes you can see यहाँ पर कितने सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं, आप करते हो। इसीलिए कहा जाता है that it is not so कि जब आप लॉ की पढ़ाई करने जाते हो तो आप केवल लॉ की किताब को पढ़ रहे होते हो, बट रादर आप ओवरऑल डेवलपमेंट अपने आप का करते हो। Because when we talk about law, it is not just yet another course, but rather it is a professional course जो कि आपको कार्व आउट करता है एज अ प्रोफेशनल, राइट। चलिए लेट्स सी। Uh, इसके अलावा yes, you have to do a lot of internships. After every semester there are internships which are required to be done. When we say required to be done, it is mandated कि हर बच्चे को जो है इंटर्नशिप करनी पड़ेगी। अब सवाल ये उठता है कि सर इंटर्नशिप्स कहाँ पे होती हैं, क्या इंटर्नशिप्स एडवोकेट्स के साथ होती हैं? तो यस, आप इंटर्नशिप कर सकते हो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में विद द एडवोकेट्स।
या फिर आप जजेस के साथ भी इंटर्नशिप कर सकते हैं। हाउएवर इसके अलावा भी आपके पास बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि आप कोर्ट्स में जाकर इंटर्नशिप कर सकते हो, बट उसके अलावा आप कॉर्पोरेट लॉ फर्म्स जो होती हैं उनमें भी जाकर आप इंटर्नशिप्स कर सकते हैं। जितनी भी लॉ फर्म्स इंडिया में है, फॉर एग्जांपल एजीबी है, फॉर एग्जांपल आपने सुना होगा अबाउट अमरचंद, या आपने सुना होगा अबाउट खैतान, या आपने सुना होगा अबाउट देसाई दीवानजी। तो इस प्रकार से बहुत सारी लॉ फर्म्स हैं इंडिया में जो कि टॉप लॉ फर्म्स कंसिडर की जाती हैं, और इन सभी लॉ फर्म्स में आप जाकर अपनी इंटर्नशिप कर सकते हो। Internship is like having a practical hands on experience on what you studied in your law school. आप जो कानून सीख कर आए हो और उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कैसे होता है, ये आपको यहां पर सिखाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा डेफिनेटली आप सुप्रीम कोर्ट में भी जाकर इंटर्नशिप कर सकते हैं। And yes, you can also go to the parliament, और पार्लियामेंट में जाने के बाद आप अलग-अलग मंत्रालय में जाकर इंटर्नशिप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप मिनिस्ट्री ऑफ हमारे लॉ के साथ इंटर्नशिप कर सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के साथ कर सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ कर सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस के साथ कर सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ कर सकते हैं। तो ये वो सारी अलग-अलग जगह हैं जहां पर जाकर आप अपनी इंटर्नशिप कर सकते हैं एंड आपको जो है कैसे ये इंस्टीट्यूशंस काम करते हैं उसके बारे में नॉलेज मिलेगा। बट इज दैट ऑल? नहीं, इसके अलावा some institutions like the statutory bodies such as the Competition Commission of India, or you can also talk about the statutory body named as Human Right Commission, National Human Right Commission. But इनके अलावा कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस भी होते हैं जिनमें आप इंटर्नशिप्स कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप जो है यूनाइटेड नेशंस के साथ इंटर्नशिप कर सकते हो, आप यूएन एड्स के साथ कर सकते हो, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो एनजीओ है उसके साथ आप कर सकते हो। तो इस प्रकार से बहुत सारे यहां पर आपको इंस्टीट्यूशंस दिख रहे होंगे, आप इन इंस्टीट्यूशंस के साथ जाकर इंटर्नशिप्स कर सकते हैं। ठीक है, तो एक चीज तो हो गई आपकी कि आपको मल्टीफेसेटेड अप्रोच अपने लॉ स्कूल में रखनी पड़ेगी, क्योंकि वहां आपको एकेडमिकली भी स्ट्रांग रहना है और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में भी स्ट्रांग रहना है। ठीक है, तो ये है कुछ लाइफस्टाइल जो आपकी होगी once you get into the field of law. इसके बाद अगर हम देखने के लिए जाएं तो करियर्स क्या-क्या हो सकते हैं। Sir and ma'am, when we talk about the careers, तो करियर्स में सभी को पता है कि आप एज एन एडवोकेट जाकर काम कर सकते हैं, राइट। लिटिगेशन में आप काम कर सकते हो, कोर्ट में जाकर आप अपनी दलीलें दे सकते हो, आप प्लेंट, प्लेंटिफ के बिहाफ पर जाकर लड़ सकते हो, डिफेंडेंट के बिहाफ पर जाकर लड़ सकते हो। तो इस तरीके से आप अपने पार्टी को रिप्रेजेंट कर सकते हो। बट इसके अलावा भी बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज है। I am not saying this is something जो कि बहुत ही कैजुअल है, ऐसा नहीं है।
बहुत कम लोग होते हैं जो इसमें सक्सीड हो पाते हैं, because it requires a lot of hard work, it requires a lot of patience, it requires you to develop a lot of skills, तब जाकर जो है आप इस तरह से एक बहुत अच्छे एडवोकेट बन सकते हैं। इसके अलावा यस, आप डायरेक्ट एंट्री ले सकते हो इनटू फौज। आप जा सकते हो फौज में by, by the entry known as JAG entry. अगर आपके पास लॉ की डिग्री है, आप डायरेक्टली एसएसबी में जा सकते हैं और फौज में जाकर आप एडवोकेट जो है वो बन सकते हैं। That is what is known as जज एडवोकेट जनरल एंट्री। और ये जो एंट्री होती है इसके अंतर्गत आपको सारी वही फैसिलिटीज मिलती हैं जो एक दूसरे examination, let's suppose CDS examination को निकालकर जो एंट्री जो है यहां पर अचीव करी जाती है। इसके अलावा definitely you can go to the law firms. आप अलग-अलग लॉ फर्म्स में जा सकते हैं, जैसा कि हमने इंटर्नशिप के बारे में बात की थी वैसे ही। अब इन, इन लॉ फर्म्स में जाने के बाद आप अलग-अलग सेगमेंट्स में काम कर सकते हो। For example you can work as a patent attorney, और example you can work as a corporate lawyer, और for example you can also work for taxation. तो ऐसे बहुत अपॉर्चुनिटीज होती हैं जिसके तहत आप लॉ फर्म के साथ जुड़कर जो है वो काम कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं आगे। इसके अलावा बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनका एस्पिरेशन होता है सर हमें यूपीएससी, स्टेट पीएससी एग्जामिनेशंस निकालने हैं, सो डेफिनेटली आप उसमें बहुत बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा आप और फील्ड्स को एक्सप्लोर कर सकते हो, क्योंकि आप एक लॉयर हो, क्योंकि आपने अपना एक्सप्रेशन जो है वो पिछले पांच सालों में बहुत इंप्रूव किया है, क्योंकि आपने अपनी राइटिंग स्किल्स इंप्रूव करी है, आप डायरेक्टली किसी बड़ी कंपनी के सीईओ के साथ जो सीधे सीधे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या फाउंडर्स ऑफिस होता है उनके साथ मिलकर काम कर सकते हैं। या फिर आप अगर चाहो तो कंटेंट फील्ड में भी काम कर सकते हो, क्योंकि आपका राइटिंग स्किल्स अच्छा है, आपका रिसर्च स्किल्स अच्छा है। इसके अलावा yes you can get into judiciary. When we say you can get into judiciary मतलब आप सिविल जज का एग्जाम डायरेक्टली दे सकते हैं और फिर सिविल जज की परीक्षा में आप बैठ सकते हैं, ठीक है। हाउएवर इसके अलावा भी आपके पास ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि आप अगर आपको लोगों को, बच्चों को पढ़ाना अच्छा लगता है, आपको नॉलेज इंपार्ट करना अच्छा लगता है, if that is your calling, आप बहुत अच्छे एकेडमिशियन भी बन सकते हैं। आप किसी अच्छे कॉलेज में प्रोफेसर जो है वो बनकर बहुत अच्छा अर्न जो है वो कर सकते हो। चलिए, so let's move ahead. Now we are talking about CLAT. CLAT का Exam Pattern कैसा होता है? तो sir and ma'am, when we talk about the exam pattern of CLAT, तो यहां पर आपको पांच डिफरेंट सब्जेक्ट्स पर टेस्ट किया जाएगा। जी हाँ, you will be tested on five different subject matters. कौन कौन से होंगे वो? सबसे पहले जो सब्जेक्ट मैटर आपको यहां पर दिखने वाला है वो होगा आपका English language, other one would be current affairs and general knowledge, then we have legal reasoning, then we have logical reasoning, and the last one would be quantitative techniques. तो आप देख सकते हैं इस तरीके से पांच मेजर सब्जेक्ट्स हैं जिन पर आपको टेस्ट किया जाने वाला है। Now the question is, इन सभी चीजों में क्या चीजें हमसे पूछी जाती हैं, किन चीजों पे हमको टेस्ट किया जाता है। So I start with the very first thing, that is English language. जैसा कि आप यहां देख सकते हो, ये जो है डायरेक्टली एक एक्सर्प्ट लिया गया है फ्रॉम the syllabus जो कि कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज की वेबसाइट पे है। कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज मतलब वो ऑर्गेनाइजेशन या वो इंस्टीट्यूशन जो कि हमारे इंडिया में CLAT एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराता है। उनके द्वारा उनकी वेबसाइट पर जो syllabus दिया गया है वो आपको यहां पर दिख रहा है। ठीक है, इंग्लिश में वो क्या कह रहे हैं? In this section of the UG CLAT, you will be provided with passages of about 450 words each. ठीक है, यहां पर क्या होगा, आपको इंग्लिश में कुछ पैसेजेस देखने को मिलेंगे एंड ये पैसेजेस जो होंगे वो साढ़े चार सौ वर्ड्स ईच के होंगे। ऐसे आपको चार से पांच पैसेजेस देखने को मिलेंगे। These passages will be derived from contemporary or historically significant fiction and non-fiction writing and would be of a standard that a 12th standard student may be able to read in 5 to 7 minutes. तो वो साफ-साफ आपको बता रहे हैं कि ये जो पैसेजेस हैं वो किसी भी चीज से रिलेटेड हो सकते हैं। ये आपके कंटेम्प्रेरी इश्यूज से रिलेटेड हो सकते हैं, ये आपके हिस्टोरिकल इवेंट से जुड़े हुए हो सकते हैं, ये आपके और कोई फिलोसफिकल, फिलोसॉफिकल इवेंट से रिलेटेड हो सकते हैं। एंड ये बट जो पैसेजेस हैं वो होंगे उस लेवल के जो कि एक बारहवीं कक्षा का बच्चा समझ सकता है। कितनी देर में? पांच से सात मिनट में। यानी आपको यहां समझ में एक चीज आनी चाहिए, you are required to read at least 450 words का passage within 5 to 7 minutes and at the same time comprehend it alongside. ऐसा नहीं है कि सिर्फ रीड करना है, रीडिंग के साथ-साथ आपको उस चीज को समझना भी है। ठीक है, I hope you are getting this. चलिए उसके बाद क्या होगा, उसके बाद each, each passage will be requ-, followed by a series of questions. हर एक पैसेज जो है वो सीरीज ऑफ क्वेश्चंस के साथ होगा जो कि आपसे चाहेगा कि आप अपनी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स को यहां पर दिखाएं। ठीक है, इसका अल्टीमेट एम क्या है? अल्टीमेट एम है टू चेक योर एबिलिटीज। किस चीज की? To read and comprehend the main point discussed. ठीक है, इन्फ्रेंसेस ड्रॉ करना, कंक्लूजन्स ड्रॉ करना, समराइज करना पूरे के पूरे पैसेज को, compare and contrast the different arguments और view points that are set out in the passages, and at the same time understand the meaning of various words and phrases. ठीक है, तो एक तरह से ये आरसी का टेस्ट है आपके, जिसमें आपको क्या करना है, आपको उसको समझना है, आपको आर्ग्यूमेंट समझने हैं, इन्फ्रेंसेस समझने हैं, कंक्लूजन समझने हैं, ये सारी चीजें आपको यहां पर करने की आवश्यकता पड़ेगी। क्लियर है? चलिए, तो यहां पर हमने बात कर लिया है about the English language. Now we are talking about the current affairs and the general knowledge. Current affairs and general knowledge में आपको वो चीजें पूछी जाएंगी जो अभी करंट इवेंट्स हमारे नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के देखने को मिलते हैं। यहां पर ये जो है आपका again there will be a passage of about 450 words each. इस पैसेज में जो कि ये पैसेज ये डिराइव किया जाएगा कुछ न्यूज आर्टिकल से, कुछ जर्नलिस्टिक आर्टिकल से, और आपसे रिक्वेस्ट की जाएगी कि आपको क्या करना है, यहां पर आपको जो करंट न्यूज है उससे इंफॉर्मेशन फिल करनी है, या फिर जो जनरल नॉलेज है उससे आपको यहां पर इंफॉर्मेशन फिल करनी है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो यहां पर आपसे चीजें पूछी जाएंगे। नाउ द क्वेश्चन इज कि सर इनमें क्या-क्या चीजें हो सकती हैं करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज में। सो कंटेम्प्रेरी इवेंट्स जो कि इंडिया और वर्ल्ड के लिए इंपॉर्टेंट है, आर्ट एंड कल्चर से जुड़ी हुई चीजें, इंटरनेशनल अफेयर्स से जुड़ी हुई चीजें और historical events that are of continuing significance. जिस तरह से आपने अगर 2024 का पेपर देखा होगा तो आपने देखा होगा कि किस प्रकार से यहां पर जलियांवाला बाग मैसेकर के ऊपर क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। चलिए let's move ahead to legal reasoning. Yes, this is the bone in the neck. सभी बच्चों के लिए ये सबसे बड़ा इशू का पॉइंट होता है कि सर लीगल रीजनिंग कैसे करना है, क्योंकि ये हमने कभी भी नहीं पढ़ा है। घबराने की जरूरत नहीं है, लीगल रीजनिंग में इन्होंने अब पेपर को बहुत ज्यादा आसान बना दिया है, ऐसा मैं कहता हूं। बट कुछ बच्चे अभी भी कहते हैं कि सर ये बहुत डिफिकल्ट है। I would not agree with them, क्योंकि यहां पर भी now what they are expecting you to do is they will be giving you passage of around 450 words. These passages will comprise of certain contemporary legal issues, public policy matters or any other philosophical issues. And आपसे रिक्वेस्ट किया जाएगा कि प्लीज इसको पढ़िए, समझिए और फिर उसके थ्रू जो क्वेश्चंस फॉलो करेंगे उन क्वेश्चंस को आपको आंसर करना है। It is that simple. Now the question is कि सर फिर टेस्ट क्या किया जा रहा है? सर यहां पर टेस्ट किया जा रहा है your ability to read, and understand the law. And reading and understanding the law is very important alongside, alongside having knowledge about the contemporary legal issues. Knowledge about contemporary legal issues. For example, आपने देखा होगा समय-समय पे हमारे पार्लियामेंट के द्वारा कुछ बिल्स लाए जाते हैं, कुछ एक्ट्स हैं जिनको अमेंड किया जाता है, कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं लॉ के जो बहुत ज्यादा न्यूज में रहते हैं। For example let suppose POCSO act was there in news, या फिर juvenile justice act is there in news. तो इस प्रकार की चीजें आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस थोड़े से ज्यादा बढ़ जाते हैं। So it becomes really very important for you कि आप इन सभी चीजों को इन डेप्थ एनालिसिस के साथ पढ़कर जाएँ। अब आते हैं आगे। सर ये तो हो गई लीगल की बात, लॉजिकल में क्या किया जाएगा? Again in logical also you will have to read short passages of around 450 words each. और यहां पर आपसे क्या एक्सपेक्ट किया जाएगा? आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप आर्ग्यूमेंट को रिकॉग्नाइज करें, उसका प्रेमाइस रिकॉग्नाइज करें, कंक्लूजन तक आप जो है पहुंचे, आप आर्ग्यूमेंट्स जो कि पैसेज में सेट आउट किए गए हैं उनको समझें, आप डिफरेंट पैटर्न्स को एनालाइज करें, स्ट्रेंथनिंग और वीकनिंग कंक्लूजन्स के तरफ आप पहुंच पाए। तो ये सारी चीजें जो हैं वो आपसे एक्सपेक्ट की जाएगी। So more और less it is a kind of a critical reasoning which you are supposed to do more in the logical reasoning part over here, right? इसके बाद आते हैं सर आगे, the last thing is quantitative techniques. Ji cutie इसको शॉर्ट में कहा जाता है, बट I know बहुत सारे बच्चों के लिए क्यूट नहीं होता है किसी भी तरह से, but nevertheless questions are really very easy and इसका वेटेज एग्जामिनेशन में बहुत कम होता है। इसका मतलब ये नहीं कि सर हम इसको छोड़कर चले जाएं, because this really becomes the deciding factor at times कि क्या आप एक एनएलयू में बैठेंगे या फिर नहीं बैठेंगे। इसीलिए समय रहते मैं हमेशा कहता हूं कि आप क्वांटिटेटिव टेक्निक पे फोकस करें एंड अगर आप थोड़ी भी मेहनत कर लेते हो, थोड़ी सी भी, सो ट्रस्ट मी आप इस चीज में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। क्वांटिटेटिव टेक्निक में आपसे क्या मांग रहे हैं यो, ये लोग, ये आपसे बोल रहे हैं कि there will be short set of facts और प्रपोजिशंस या फिर अदर टेक्सचुअल रिप्रेजेंटेशंस जिसमें कुछ न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन होगी, फिर कुछ सीरीज ऑफ क्वेश्चन होंगे। आपको यहां पर उस इंफॉर्मेशन में मैथमेटिकल ऑपरेशंस को अप्लाई करना पड़ेगा।
ठीक है, बस इतना सा करना है आपको। कुछ क्वेश्चंस होंगे, उसमें आपको क्या करना है, मैथमेटिकल ऑपरेशंस को अप्लाई करना है। अगर आप इतना कर लेते हो, QT is done and sorted. Profit and loss कर लीजिए, इसके साथ साथ परसेंटेज कर लीजिए, एवरेजेस कर लीजिए। अगर आप ये बेसिक चीजें भी कर लेते हो तो आप एक ऐसी पोजीशन में होगे जहाँ maximum of your QT questions will be easily solved from four five good topics. ठीक है, चलिए अब आते हैं आगे। नाउ द थिंग इज कि सर जैसे कि हम यहाँ पर समझ चुके हैं कि आ, किस प्रकार से हमको जो है पेपर को आ, किस प्रकार से हमें पेपर को आ, जो है टैकल करना है, क्या आप हमें ये बता सकते हैं what is that one thing which is the most important thing for cracking this examination? Sir and ma'am, if मेरे से कोई बच्चा पूछे एक चीज एग्जाम निकालने के लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, I would say reading, reading and reading. If in case आपके अंदर रीड करने की एबिलिटी है, ओके सर आज से ही हम सारी की सारी नॉवेल्स पढ़ना चालू कर देते हैं। नहीं गाइस, नॉवेल्स किसी भी तरह से आपको एग्जामिनेशन नहीं निकलवाएँगी। Why am I saying that? Because जब एक नॉवेल आप पढ़ते हो गाइस एंड गर्ल्स, आपका खुद का इंटरेस्ट होता है उसमें, आप जानना चाहते हो नेक्स्ट उसमें क्या होने वाला है। जिस चीज में हमारा इंटरेस्ट होता है ना, उसको पढ़ने में हमें कोई फोर्स नहीं करना पड़ता किसी व्यक्ति को कि भैया इसको पढ़ो। बट जब आप बात करते हो यहाँ एग्जामिनेशन के पैसेजेस की, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये पैसेजेस वो होते हैं जो अलग-अलग लीगल प्रोपोजिशन से जुड़े होंगे, अलग-अलग कंटेम्प्रेरी इशू से जुड़े होंगे, अलग-अलग आपके मॉरल फिलोसॉफिकल इश्यूज से जुड़े होंगे। तो एट टाइम्स हमारा मन नहीं करेगा उनको पढ़ने का, हमारा मन नहीं करेगा उनको समझने का। इसीलिए व्हाट बिकम्स इंपॉर्टेंट इज कि हम सभी क्या करें सर, हम सभी इन सभी चीजों को पढ़ें जो कि एग्जामिनेशन में आएगा। एंड वो कहां देखने को मिलेगा सर? वो मिलेगा हमारे न्यूज़पेपर्स में। There are two good newspapers which I always suggest. ऐसे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बट मैं रिकमेंडेशन दूँगा दो न्यूज़पेपर्स की। एक है द हिंदू, दूसरा है the Indian Express. Now the choice is yours, आप कौन सा पढ़ना चाहते हो। बट अगर आप मुझसे मेरा पर्सनल बायस जानना चाहोगे, आई वुड ऑलवेज से कि गो फॉर द हिंदू। आपको क्या करना चाहिए, द हिंदू जो है उसको पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसकी लैंग्वेज थोड़ी सी ऑन अ हायर लेवल है एंड डेफिनेटली ये आपको बड़ी जंग के लिए तैयार करेगी, जिसकी मदद से आप जितने भी आपके पैसेजेस आएँगे एग्जामिनेशन में उनको आसानी से डिकोड करने की आप एप्टीट्यूड डेवलप कर लोगे। ठीक है, at the same time Indian Express is also good, but इसका इंग्लिश जो है वो थोड़ा नॉर्मल होता है, तो वो पढ़ने में आसान होता है। There is one newspaper जो बच्चे हमेशा कहते हैं भैया हमारे घर में आता है, क्या हम इसको पढ़ सकते हैं? Times of India.
I would say no, no. अगर आप केवल और केवल ये जानने के लिए कि देश में क्या चल रहा है, थोड़ा मसाला मिलता रहे, yes you can go with Times of India, but if in case you are preparing for an examination as an aspirant, I would never suggest this paper, क्योंकि इसमें मसाला ज्यादा है और आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से चीजें कम। इसीलिए व्हाट बिकम्स इंपॉर्टेंट इज कि आप इन दो न्यूज़पेपर्स में से कोई एक न्यूज़पेपर जो है वो चूज कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन के लिए, ईदर द हिंदू और द इंडियन एक्सप्रेस। अब बात आती है सर कुछ बिल्स और एक्ट्स की आप बात कर रहे थे, तो क्या वो बिल्स और एक्ट्स हमें पढ़ना इंपॉर्टेंट है? यस गाइज एंड गर्ल्स, उसके लिए आपको क्या करना है, पीआरएस इंडिया नामक एक वेबसाइट होती है, पीआरएस इंडिया। आप इस वेबसाइट पे जाइए और इस वेबसाइट पे यहां पर आपको बिल्स और एक्ट्स का सेक्शन दिखेगा। ये जो बिल्स एंड एक्ट्स का सेक्शन दिख रहा है ये वही सेक्शन है जहां पर आप सभी को क्या करना है सर एंड मैम, यहां पर आप सभी को जाकर देखना है कि कौन-कौन से वो सेक्शंस हैं, बिल्स हैं जो कि यहां पर इंट्रोड्यूस किए गए, क्या उसके प्रोविजंस हैं, क्या चेंज करने की बात की जा रही है। ये सब चीजों को टैप करते रहना आपके लिए थोड़ा सा यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा ये आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपको बिल्स वगैरह देखने को मिलते हैं। अलग-अलग बिल्स जो आते हैं हमारी गवर्नमेंट के द्वारा लाए जाते हैं, वो आपको यहां पर इस तरीके से देखने को मिलेंगे। And not to your surprise, अगर आप देखना चाहो तो DPDP act, it was there in the news, it was there in the examination. Criminal procedure identification act exam में था, कंपटीशन एक्ट एग्जाम में था। इसके अलावा सरोगेसी एक्ट जो है वो भी आपके एग्जामिनेशन में था। तो इस प्रकार से बहुत सारे, अ, जो आपके पैसेजेस होते हैं वो डायरेक्टली इन्हीं जगहों से उठकर आ जाते हैं। ठीक है, चलिए अब the question is sir what can be considered as the best practice for clearing the CLAT examination. अगर मुझसे कोई पूछता है बच्चा बेस्ट प्रैक्टिस, सबसे पहले मैं बोलूंगा फॉर्मुलेट अ स्ट्रैटेजी। आपकी अपनी खुद की एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जो कि आप syllabus प्लस पीवाईक्यूज को मद्देनजर रखकर बना रहे हो। Syllabus और पीवाईक्यूज आपके लिए एक अंधेरे जंगल में मशाल और मैप की तरह काम करेंगे जो आपको उससे बाहर निकलने में मदद करेगा। इसलिए मेक श्योर कि आप सारे के सारे पीवाईक्यूज कर रहे हो 2020 एंड बियॉन्ड, और साथ ही साथ आप जो है Syllabus को बहुत अच्छे से देख रहे हो कि what exactly are they demanding us and how they are asking the questions in the examination. ये दोनों चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। और फिर उसके बाद आप अपनी खुद की एक स्ट्रैटेजी बनाइए। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका लेट सपोज इंग्लिश अच्छा होगा, सो ऑब्वियसली उनको इंग्लिश में ज्यादा समय व्यतीत करने की जरूरत नहीं है। कुछ बच्चे होंगे जिनका मैथ्स बहुत ही ज्यादा पुअर होगा, तो आपको थोड़ा ज्यादा समय मैथ्स को देने की आवश्यकता है। कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने लीगल स्टडीज ऑलरेडी पढ़ रखा होगा अपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में, सो ऑब्वियसली उनको थोड़ी कम मेहनत करनी पड़ेगी लीगल स्टडीज में। तो इस तरीके से आप किस ग्राउंड पर खड़े हैं, किस लेवल पे खड़े हैं, वो आपका खुद का एक कस्टमाइज्ड स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, ठीक है। प्लीज do make sure आप किसी की स्ट्रैटेजी फॉलो नहीं कर रहे हो, आप अपने नीड्स के हिसाब से स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहे हो। इसके अलावा what becomes important is that you should refer standard study material. When I say standard study material, there are a lot of kids who come up to me and say, sir हमको ये इंटरनेट पे मिला, सर हमको ये यहाँ पे मिला, सर हमको ये इस भैया ने दिया, ये हमको इन दीदी ने दिया। देखो ऐसे अगर जाओगे तो ये आप उस एरा में हो जहां पर आपके पास कंटेंट की कमी कभी नहीं होगी, ओवरलोड ही होगा आपके ऊपर। इसलिए प्लीज do make sure कि आप कम से कम रिसोर्सेज, लेकिन the most standard one which is being referred by everybody, आप उसको फॉलो कर रहे हो। क्योंकि अगर आप इस तरह से फॉलो करोगे तभी आपका एग्जामिनेशन जो है वो आपको अच्छे बेहतर रिजल्ट दे पाएगा। क्योंकि हमें सीबीआर हमेशा देखना है, CBR is cost benefit ratio, कि जितना हम पढ़ रहे हैं क्या उतने से हमें ज्यादा बेहतर रिजल्ट्स जो है वो मिल पा रहे हैं या नहीं मिल पा रहे हैं, ये हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए इसके अलावा yes, you definitely have to find a good mentor. जी हाँ, अगर एकलव्य भी थे, उन्होंने भी द्रोणाचार्य जी को अप्रोच किया कि आप जो है हमारे मेंटोर बन जाइए, बट जब उन्होंने मना कर दिया तो एकलव्य जी ने क्या किया, गुरु द्रोणाचार्य का पुतला जो है अपने सामने रखा और ऐसा माना कि ये मुझे जो है सिखा रहे हैं। कहने का तात्पर्य कि सर एंड मैम, एक असली गुरु या फिर एक मेंटोर की आवश्यकता आपको जरूर पड़ेगी, क्योंकि सफर थोड़ा सा लंबा है, पढ़ना थोड़ा सा ज्यादा है, जहां पर भी थोड़े ऊंचाइयां और आपके लो लेवल्स आएंगे लाइफ में, वहां पर आपको एक मेंटोर जो है वो बताएगा कि किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है, क्या वो चीजें हैं जो आप सही कर रहे हो, क्या वो चीजें हैं जो आप गलत कर रहे हो, इन सभी चीजों को आपको इन डिटेल जो है वो समझाया जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए I would suggest एक अच्छे मेंटोर को जरूर ढूंढिएगा, वो आपका काम जो है वो थोड़ा आसान कर देंगे, आपको रास्ता दिखाकर फिर चलना सिर्फ आपके ऊपर रह जाएगा, क्योंकि रास्ता ऑलरेडी वो दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि क्या गलतियां जो है वो नहीं करनी है। At the same time you should definitely make use of, uh, online resources, or rather I should say make good use of online resources, क्योंकि जो ये ऑनलाइन रिसोर्सेज हैं इसमें आपको बहुत सारी चीजें जो हैं वो मिलेंगी, but at the same time overload मत करना, और एग्जाम ओरिएंटेड ही ऑनलाइन रिसोर्सेज को रेफर करना, उसके अलावा कोई और रिसोर्सेज को आप रेफर प्लीज मत करिएगा। Next most important thing is, sir and ma'am, you have to manage your time. Let's suppose we are in the month of June, so July, August, September, इनका सबसे पहले आप एक मैक्रो लेवल पे टाइम टेबल बनाइए कि आप इस मंथ क्या कर रहे होंगे, अगले मंथ क्या पढ़ रहे होंगे, उसके अगले मंथ आप क्या कर रहे होंगे। एंड then उसके अलावा you also have to make micro level, micro level पर भी आपको यहां पर टाइम टेबल बनाना है कि हर हफ्ते आप क्या पढ़ रहे होगे, हर वीक आप क्या पढ़ रहे होगे, हर डे आप क्या पढ़ रहे होगे। अगर आप अपने आप को इस प्रकार से मॉनिटर करोगे, ट्रस्ट मी, टाइम आपका कभी आगे नहीं जाएगा और आप बेहतर तरीके से जो है परफॉर्म कर पाएंगे अपने एग्जामिनेशन में। ठीक है, चलिए let's move ahead guys and girls. Next very important thing, this was the first thing that I told you, this is the last thing I would like to tell you again. You definitely have to develop a habit of reading, and reading what? Sir, scroll मत करो कंप्यूटर, स्क्रॉल मत करो अपना मोबाइल फोन, रील्स मत देखो, शॉर्ट्स मत देखो। When I से आपको डेवलप करना है हैबिट रीडिंग की, न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत डाल लीजिए। ठीक है, चलिए इसी के साथ अगर अब आप ऐसा चाहते हैं कि आपको जो है कोई मेंटोर करे, आपका हैंड होल्डिंग करे, आपके एग्जामिनेशन तक आपको जो है आ, सारी चीजें करने में मदद करवाए, तो यस, अनअकैडमी इज हियर, जो आपको अभी इस वक्त 50% तक का डिस्काउंट दे रहा है अपने सारे ही सब्सक्रिप्शंस पर। हाउएवर, आपको हो सकता है कि सर क्या हम कुछ डेमो क्लासेस देख सकते हैं, क्या हम फ्री एक बार एक्सेस कर सकते हैं अनअकैडमी के पोर्टल को, तो yes, you have this opportunity कि आप अगर फिफ्थ और सेवेंथ ऑफ जून के बीच में अपने आप को रजिस्टर करते हो तो सर एंड मैम आप सेवन डे का अनलिमिटेड फ्री एक्सेस पा सकते हो अनअकैडमी के पूरे के पूरे पोर्टल का। हाउएवर, इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको इसके लिए इस कोड का उपयोग करना होगा। The code is bar live, B A R L I V E live. Bar live code का जैसे ही आप यूज करेंगे आपको free access for seven days देखने को मिलेगा। एंड then उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको जो है इसमें रजिस्टर करना है, so we have the legal mavericks batch जो ऑलरेडी लाइव हो चुका है, then we have the titans batch जो कि लाइव होने वाला है। इन सभी को आप जाकर सब्सक्राइब कर सकते हो by using the code bar life. जैसे ही आप बार लाइफ कोड का यूज करोगे, you will get to see the maximum discount on Unacademy's portal. इसी के साथ साथ अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम आईडी है मेरी, that is being Aditya Rai. आप इस टेलीग्राम आईडी पे जाइए, जितनी भी क्लासेस मेरे द्वारा यूट्यूब पर ली जाएँगी, अनअकैडमी के पोर्टल पर फ्री क्लासेस ली जाती हैं जिनको हम स्पेशल क्लासेस बोलते हैं, वो भी आपको यहाँ पर सभी लिंक्स मिल जाएँगे। तो आप अपनी लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन की जर्नी डेफिनेटली यहाँ पर best of the best way में शुरू कर सकते हैं। इसी के साथ I would like to take your leave. Thank you so very much for your valuable time. My name is Aditya Rai and I thank you all for joining in. With this I am signing off. जय हिंद, जय भारत।